Hello good evening everyone, स्वागत है एक और नए वीडियो में। और आज के वीडियो में एक हाईली एक्यूरेसी वाला स्ट्रैटेजी बताने वाले हैं, ठीक है। और ये अगर हम बात करें, जैसे सपोज़ कीजिए कि इस स्ट्रैटेजी में आप लोग को स्ट्रैटेजी जो है वो बहुत सिंपल लगेगा, ठीक है। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि जो चीज़ें सिंपल होती हैं ना वही काम करता है मार्केट में। अगर आप सपोज़ कीजिए कि वीडियोस जनरली आप अगर देख रहे हैं यूट्यूब या किसी भी प्लेटफॉर्म पे जिसमें बहुत सारे कैलेंडर्स ऐड कर दे रहे हैं एंड एवरीथिंग, मतलब अलग अलग पे ऑफ बना दे रहे हैं, ठीक है। तो वो सारे स्ट्रैटेजीज जो है ना, आप अगर थोड़े से एक्सपीरियंस्ड हो गए तो आपको आइडिया लग जा रहा होगा कि वो स्ट्रैटेजीज जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसी पर्टिकुलर कंडीशन में काम करते हैं, ठीक है। पर्टिकुलर कंडीशन का क्या मतलब है कि विक्स जब बढ़ेगा तब काम करते हैं, विक्स जब घटेगा तब काम करते हैं, उसके अलावा और कोई कंडीशन में वो काम नहीं कर सकते और लाइफ टाइम तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये चीज़ हम क्यों शेयर कर रहे हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यूट्यूब पे बहुत सारे स्ट्रैटेजीज जो हैं वो आ, मतलब इलॉजिकल स्ट्रैटेजीज जो हैं वो लोग शेयर कर रहे हैं, ठीक है। और वो सिर्फ कुछ पर्टिकुलर डेज़ के लिए, कुछ पर्टिकुलर वीक्स के लिए शेयर कर रहे हैं जिसमें वो पर्टिकुलरली काम किया है, लेकिन वो लॉन्ग रन में बिल्कुल काम नहीं करेगा। और अगर कोई बिगनर उसको देख रहा है, ठीक है, तो वो हो सकता है कि आ, उसको गलत तरीके से समझ ले और गलत तरीके से एग्जीक्यूट करके लॉसेस भी कर ले, ठीक है। तो आप अगर प्योरली बिगनर भी हैं तो आप लोग को हम सजेस्ट करेंगे कि किसी भी स्ट्रैटेजी को आप जब चेक करते हैं तो आपको एक चीज़ जो है ना ज़रूर चेक करना है, ठीक है। चाहे वो मेरा स्ट्रैटेजी हो, चाहे वो किसी भी यूट्यूबर्स का स्ट्रैटेजी हो, आपको एक चीज़ जो है वो ज़रूर चेक करना है, वो है जैसे सपोज़ कीजिए हम एक आयरन कॉन्डर बना दिए हैं, ठीक है। एक हम एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे शो कर रहे हैं स्ट्रैटेजी से पहले, क्योंकि ये हम फील कर रहे हैं कि यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो जो हैं वो ऐसे ऐसे अभी अपलोड्स हो रहे हैं जो कि इररिलेवेंट है, ठीक है, और जो कि आप उस स्ट्रैटेजीज़ को कर कर भी नहीं सकते, मतलब वो स्ट्रैटेजीज़ करने लायक भी नहीं है जो स्ट्रैटेजी जो है वो यूट्यूब पे शेयर हो रहे हैं, ठीक है। तो बस एक चीज़ ट्राई कीजिएगा देखने का। देखिए आप लोग एक चीज़ समझिए, अगर कोई स्ट्रैटेजी को आप किसी पर्टिकुलर कंडीशन के लिए करना चाहते हैं और आप उसको समझते हैं कि हाँ इस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को हम इस पर्टिकुलर कंडीशन में करें तो प्रॉफिट होगा और अगर इस कंडीशन में ना करें तो लॉस होगा, अगर आपको इतना समझ है, ठीक है, तब तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप फिर बहुत अच्छे तरीके से कोई भी वीडियो देखिए, आप, आप जो है गलत रास्ते पे नहीं जाएंगे, ठीक है। और आप बोल सकते हैं कि आप उस स्ट्रैटेजी को करते भी हैं तो बहुत अच्छे तरीके से कर पाएंगे, क्योंकि आपको सब कुछ पहले से पता है। लेकिन जिनको पता नहीं है स्ट्रैटेजीज, जैसे अब कैसे पता चलेगा आपको पता है या नहीं तो पता, ठीक है। आपको पे ऑफ देखने के बाद ही आपको पता अगर चल जा रहा है कि इस स्ट्रैटेजी को किस कंडीशन में प्रॉफिट किया जा सकता है, क्या कोई पर्टिकुलर कंडीशन है, ठीक है, आ, या इसको हम लोग लाइफ टाइम भी कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको अंडरस्टैंडिंग अगर पे ऑफ देखते ही समझ में आ जा रहा है तब आपको एक्सपीरियंस है, ठीक है, मार्केट में एक्सपीरियंस है। और आप अगर आप ऐसे लोग हैं तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं वाला है। आप कोई भी वीडियो देखिए, आप उसको जज कीजिए, देखिए अच्छा लगेगा ना लगे, ठीक है। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि कोई ऐसे जज नहीं कर पा रहा है सिर्फ पे ऑफ देख के, तो उसको चेक करना ज़रूरी है भी कोई भी स्ट्रैटेजी को करने से पहले, ठीक है। क्योंकि 90% ऑफ स्ट्रैटेजी जो है ना यूट्यूब पे, 95% स्ट्रैटेजी वो यूजलेस है। मतलब सिर्फ पर्टिकुलर मंथ के लिए काम करेंगे, सिर्फ पर्टिकुलर एक वीक के लिए काम करेंगे, सिर्फ पर्टिकुलर वीक्स इंक्रीज में काम करेंगे, सिर्फ वीक डिक्रीज में काम करेंगे, ठीक है। तो जैसे हम आप आप लोग नोटिस किए होंगे कि हम जो स्ट्रैटेजी शेयर करते हैं, ठीक है, उसमें जनरली विक्स का कोई डिपेंडेंस नहीं होता, ठीक है। मतलब विक्स से कोई ज़्यादा मतलब नहीं होता, अगर बढ़ेगा तो प्रॉफिट होगा, अगर घटेगा तो लॉस होगा, ऐसा कुछ नहीं होता। एक स्ट्रैटेजी सिर्फ हम शेयर किए हैं जो विक्स पे डिपेंडेंट है अभी रिसेंटली, अदरवाइज उसके अलावा और कोई स्ट्रैटेजी हम शेयर नहीं किए हैं, ठीक है। तो आ, हम लोग ज़्यादातर ध्यान देते हैं कि एक हेज्ड स्ट्रैटेजी हो जिसमें हमारा लॉसेज जो है वो बहुत लिमिटेड हो, ठीक है। आज भी उसी तरीके का स्ट्रैटेजी हम डिस्कस करने वाले हैं, तो आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो अब सपोज कीजिए आप कोई भी वीडियो देखने बैठे हैं, आपको क्या चेक करना है, सिंपल आप उस स्ट्रैटेजी को पे ऑफ बनाइए। पे ऑफ बनाने के बाद यहाँ से आप लोग विक्स को 20% से इंक्रीज़ कीजिए, ठीक है, या 25% या 30%, और देखिए कि हमारा जो लॉस है वो कितना हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हमारा लॉस जो है वो माइनस वन पॉइंट एट परसेंट हो रहा है, ठीक है। सेम चीज़ हम लोग क्या करेंगे, विक्स को हम लोग यहाँ से डिक्रीज़ करेंगे, ठीक है। तो विक्स डिक्रीज़ करेंगे तो क्या होगा, हमारा प्रॉफिट जो है वो 2.8% हो रहा है, ठीक है। तो ये जो प्रॉफिट का जो आ, अभी फ्लक्चुएशन आपको दिखाना कि loss minus two minus one point five percent से प्लस टू पॉइंट एट परसेंट का प्रॉफिट जो है, ये आयरन कॉन्डर जैसे स्ट्रैटेजीज में सही है क्योंकि इसके पास दो बाइंग लेग है, ठीक है। तो ये आ, इसका क्या बोल सकते हैं कि जब इसमें अगर विक्स इंक्रीज हुआ, ठीक है, तो इसमें लॉसेस का चांस जो है वो ज़्यादा होगा, ठीक है। अगर सपोज कीजिए आप इस स्ट्रैटेजी को कर रहे हैं और आप कोई भी एडजस्टमेंट कर रहे हैं, लेकिन अगर विक्स बढ़ने पे इसमें लॉस हो रहा है ऑटोमेटिकली, क्यों लॉस हो रहा है? क्योंकि हमारे पास जो सेल का प्रीमियम है वो महंगा है और बाई का प्रीमियम जो है वो सस्ता है, ठीक है। तो उसमें हमको लॉसेज होगा अगर विक्स विक्स इंक्रीज करेगा तो, ठीक है। तो इस स्ट्रैटेजी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, इसको प्रॉपरली बहुत अच्छे तरीके से किया जा सकता है। लेकिन कुछ स्ट्रैटेजीज ऐसे होती हैं जैसे जिसमें अगर विक्स को इंक्रीज और डिक्रीज करने से बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है, मतलब अगर 20% इंक्रीज से उसका दो से ज़्यादा परसेंट लॉस हो रहा है, ठीक है, तो उस स्ट्रैटेजी को आप लोग मत कीजिएगा, बेटर रहेगा, ठीक है। जैसे सपोज कीजिए अगर हम इस बाइंग लेग को डबल कर देते हैं, ठीक है, इस बाइंग लेग को सपोज कीजिए हम डबल कर देते हैं, आ, ना एक काम एक एक काम करते हैं, इस बाइंग लेग को डबल करके और नेक्स्ट एक्सपायरी में हम लोग नेक्स्ट एक्सपायरी में चले जाते हैं, ठीक है।
एक सेकेंड, चौबीस जुलाई, ट्वेंटी सिक्स जुलाई, इसको दो लॉट करते हैं, ठीक है। अब एक एग्जांपल है ना आपको, ठीक है, एक सिंपल एग्जांपल लिए कि ऐसा स्ट्रेटजी है हमारा जिसमें थोड़ा सा कैलेंडर है, ठीक है। अच्छा एक सेकंड, वो विक्स था इसीलिए कोई दिक्कत आ रहा था, ठीक है। तो सपोज़ कीजिए कि कोई स्ट्रेटजी आपको इस तरीका का दिखता है यूट्यूब पे, एग्जाम्पल, ठीक है। आ, इसको और सुंदर बनाने के लिए हम आपको हम शेयर कर, एक सेकंड, अच्छा चलिए कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। सपोज़ कीजिए ऐसा स्ट्रैटेजी हमको दिखता है यूट्यूब पे, ठीक है। तो ऐसा स्ट्रैटेजी जो है ना वो हम भी शेयर किए हैं, एग्जैक्टली सेम स्ट्रैटेजी, मतलब आ, इसके जैसा ही स्ट्रैटेजी शेयर किए हैं, लेकिन उसको हम लोग कैसे विक्स इंडिपेंडेंट बना सकते हैं वो भी आपको बताएं, ठीक है, क्योंकि उसका नॉलेज होना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, विक्स को इंडिपेंडेंट बनाना, ठीक है। आ, आपको अगर बताएं विक्स को इंडिपेंडेंट बनाने वाला स्ट्रैटेजी जो है वो शायद ये है, और एक बार चेक करना पड़ेगा, ठीक है, आ, शायद यही है, ठीक है, फॉर ऑल विक्स, हाँ यही वाला है, ठीक है। तो फॉर ऑल विक्स का क्या मतलब है कि कोई भी विक्स में हम लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। लेकिन सपोज़ कीजिए कि इसको हम अगर करते हैं और अगर विक्स जो है वो बढ़ जाता है बीस परसेंट से तो आपका प्रॉफिट चार परसेंट, अगर विक्स घट जाता है बीस परसेंट से तो आपका लॉस जो है वो चार परसेंट, ठीक है। तो फ्लक्चुएशन इसमें बहुत ज़्यादा है। तो अगर आपको अंडरस्टैंडिंग है तब तो आप ये कर सकते हैं। सपोज कीजिए आप, आपको अंडरस्टैंडिंग है, आप एक्सपीरियंस हैं और आपको पता है कि विक्स बढ़ने वाला है, तो डेफिनेटली ये स्ट्रैटेजी कर सकते हैं। लेकिन जो बिगनर है वो सिर्फ स्ट्रैटेजी का प्रॉफिट्स कुछ पर्टिकुलर वीक्स का देख के किसी यूट्यूबर का आप लोग करने मत बैठ जाइए, क्योंकि विक्स पे बहुत डिपेंडेंट होते हैं स्ट्रैटेजी। और अगर हम सपोज कीजिए एक चीज़ कर लेते हैं, सपोज कीजिए अगर हम सेम स्ट्रैटेजी करना चाहते हैं और इसमें हम बाइंग और सेलिंग लेग का जो प्रीमियम है वो हम लोग अप्रॉक्सीमेटली सेम कर देते हैं, मतलब अगर बाइंग हमारा सेलिंग हमारा अगर दोनों कंबाइन करके तीन सौ के आसपास है तो बाइंग को भी हम लोग तीन सौ के आसपास कंबाइन करके रखते हैं, ठीक है। फिर देखिएगा कितना चेंज आएगा, ठीक है। अगर हमको ये करना भी है तो हम लोग इसको बाइंग को तीन सौ के आसपास कर दिए। अब हमारा सेलिंग भी तीन सौ रुपीज़ का है और बाइंग भी तीन सौ रुपीज़ का है। बाइंग जो है वो नेक्स्ट एक्सपायरी में है जो डीके नहीं होगा, सेलिंग जो है करंट एक्सपायरी में है जो डीके होगा। तो अब हमारा अगर बीस परसेंट विक्स बढ़ता भी है तो हमारा जो प्रॉफिट्स और लॉस है वो लिमिटेड है, मतलब लेस देन टू परसेंट का फ्लक्चुएशन हमारा होगा, ठीक है। और डीके एंड ऑल ये सब होगा तो प्रॉफिट्स तो आ ही जाएंगे, ठीक है। कहने का ये मतलब है बीस परसेंट का अगर तीस परसेंट का भी अगर मार्केट तीस परसेंट का भी अगर मार्केट फॉल करता है, विक्स फॉल करता है, तो लॉस 1.2 परसेंट। लेकिन आप मैक्सिमम कैलेंडर स्प्रेड स्ट्रैटेजीज में आप जब जाके चेक करेंगे जो यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, उनमें तीस परसेंट पे एक बार ही आप चेक कर लीजिएगा कि अगर तीस परसेंट हम चेंज आईवी कर लेते हैं, जितने भी स्ट्रैटेजीज आपको दिमाग में होंगे, सिर्फ ये टेस्ट आप कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि वो स्ट्रैटेजी करने लायक है या नहीं है, ठीक है। तो ये एक वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दी है, ठीक है, क्योंकि आ, हम नोटिस कर रहे थे कि बहुत सारे यूजलेस स्ट्रैटेजी जो है वो लोग शेयर कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अब। तो स्टार्ट करते हैं। आ, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि इसका लॉजिक क्या है। सबसे पहले मार्जिन इसमें फोर्टी थाउजेंड के आसपास लगेगा, ठीक है। Plus call side put side में हम लोग दोनों साइड में से किसी भी एक में हम लोग को लेग बनाना है, ठीक है, दोनों साइड का नहीं बनाना, ठीक है। इसमें एक छोटा सा व्यू हमारा लगेगा। सपोज कीजिए कि मार्केट ट्वेंटी फोर थाउजेंड पे है, ठीक है, तो हम लोग को देखना है कि क्या अगर आपको व्यू है, सपोज कीजिए कि मार्केट अगर जो ट्वेंटी फोर थाउजेंड के ऊपर ही रहे पूरे वीक, मतलब आपका व्यू है कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड के ऊपर ही एक्सपायर करेगा, ठीक है, या नीचे ही एक्सपायर करेगा, उसके बेसिस पे हमारा ये ट्रेड जो है वो बनने वाला है, ठीक है। तो लेग्स हमारा है at the money plus hundred buy करेंगे banknifty में, at the money plus two hundred sell करेंगे डबल लॉट, और at the money plus five hundred हम लोग बाई करेंगे, ठीक है। तो ये low risk low low risk वाला स्ट्रैटेजी है। इसमें हमारा पर वीक वन परसेंट कैपिटल का ही रिस्क लेने वाले हैं। ये स्ट्रैटेजी जो हम अभी शेयर कर रहे हैं ये जनरली बड़े कैपिटल पे भी किया जा सकता है, ठीक है। रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन आप लोग एक बार ही टेस्ट कीजिएगा, ठीक है। इसको बड़े कैपिटल पे क्यों कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम लोग अगर कोई भी स्ट्रैटेजी बनाते हैं तो हमारा एक वैर होता है, ठीक है, वैल्यू एट रिस्क। तो अगर हम नेकेड स्ट्रैटेजीज बनाते हैं तो उसका मैक्स लॉस जो है वो अनलिमिटेड होता है। उसका क्या मतलब है कि अगर मान लीजिए मार्केट दस percent gap up gap down हो गया तो हमारा जो लॉस है वो अनलिमिटेड भी हो सकता है। लेकिन अगर हम स्ट्रैटेजी ऐसा कर रहे हैं जिसमें मैक्स लॉस ही पाँच परसेंट है, तो उसमें हम लोग को जनरली एक व्यू बनाने के बाद तो 95% ऑफ द टाइम हमारा जो है गैप अप और गैप डाउन से प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर पाँच percent of the time gap up gap down से प्रॉब्लम होता भी है तो हमारा जो मैक्स लॉस है वो बहुत लिमिटेड है, ठीक है। और वो मैक्स लॉस जो हमारा है वो एक मंथ में भी रिकवर हो जाएगा अगर होता है तो। लेकिन एक छोटा सा हेज अगर बाई कर लेते हैं तो उसको भी हम लोग बचा सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग वैर बोलते हैं। और हम लोग अगर ऐसा स्ट्रैटेजी करें जिसमें वैर बहुत कम हो, जिसमें वैल्यू एट रिस्क बहुत कम हो, तो उसमें लॉन्ग टर्म में आप ऑलवेज प्रॉफिटेबल होंगे, ठीक है। लॉन्ग टर्म में आप ऑलवेज प्रॉफिटेबल होंगे अगर आप उस स्ट्रैटेजी का मैक्स लॉस बहुत छोटा है। मतलब मार्केट में कोई भी कुछ भी हो जाए, आपका अगर लॉस ही फिक्स है तो फिर आप जो है हरदम प्रॉफिटेबल ही रहेंगे। क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी ख़त्म कब होता है, जब आप लगातार छः महीने कमा लेते हैं और एक महीना ऐसा आता है जिसमें हमारा लॉस जो है वो बहुत बड़ा हो जाता है, ठीक है।
इसीलिए ऐसे स्ट्रैटेजीज करना बेटर है। ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है, ये सेम स्ट्रैटेजी वो करना ये नहीं बोल रहा, एक एग्जाम्पल है। इसके जैसे हम बहुत सारे स्ट्रैटेजी शेयर किए हैं यूट्यूब पे, वो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और इससे आप बोल सकते हैं कि एडवांस स्ट्रैटेजीज भी सीखना चाहते हैं तो वर्कशॉप में भी इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। कूपन कोड अभी चल रहा है फ्रीडम, ठीक है, आप लोग यूज़ कर सकते हैं, कल के लिए वैलिड है, मतलब इंडिपेंडेंस डे के लिए वैलिड है, ठीक है। तो आफ्टर इंडिपेंडेंस डे राखी, मतलब इंडिपेंडेंस डे और राखी दोनों का हमारा कूपन जो है वो चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसको जो है डिटेल में आप लोग, इसका डिटेल जो है वो हम आगे वीडियो में बताएंगे, अदरवाइज़ आप लोग यहाँ पे वेबसाइट पे सारा डिटेल आके चेक कर सकते हैं। जो टेस्टिमनी है यहाँ पे आप लोग ज़रूर देखें, क्योंकि हमारे जो कम्युनिटी में लोग बहुत पहले से ट्रेड कर रहे हैं साथ में हम लोग मिलके, तो उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा और उनका जर्नी जो है वो कैसे चेंज हुआ, ठीक है। चलिए, तो अभी हमारा व्यू है, सपोज कीजिए आप लोग व्यू बना लिए कि मार्केट जो है वो इसके ऊपर एक्सपायर करेगा, ठीक है। तो अगर हमारा इसके ऊपर एक्सपायर किया तो हमारा प्रॉफिट डेफिनेटली बहुत अच्छा खासा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हमारा व्यू गलत हुआ तो क्या करेंगे? अगर व्यू हमारा गलत हुआ तो हम लोग एडजस्टमेंट भी करेंगे, ठीक है। एडजस्टमेंट क्या करेंगे वो ध्यान से समझिएगा आप लोग, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे कि इसमें एसएल जो है वो फिक्स करेंगे एक परसेंट का, मतलब एक परसेंट से ज़्यादा हमको लॉस लेना ही नहीं है इसमें, ठीक है, क्योंकि इसमें रिस्क रिवॉर्ड हम लोग को रिस्क रिवॉर्ड भी ध्यान देना है। अगर हम यहाँ पे दो परसेंट कमा रहे हैं एक वीक का, तो हम लोग किसी भी वीक में एक परसेंट से ज़्यादा रिस्क जो है वो नहीं ले सकते हैं, सिंपल बात है, ठीक है। तो हमारा व्यू बन गया कि मार्केट ऊपर से जाएगा, और व्यू जो है ना वो हम लोग को इतना एक्यूरेट वाला नहीं बनाना है, ठीक है। इसको नॉन डायरेक्शनल तरीके से भी किया जा सकता है कि हम लोग क्या करें कि हर वीक में बुलिश बनाएं, और अगर एक्सपायर किया तो अच्छा है, अगर नहीं किया तो हम लोग एडजस्टमेंट करके बेरिश बना देंगे, ठीक है। तो इसको नॉन डायरेक्शनल वे से भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर इसको आप डायरेक्शनल वे से किए हैं, डायरेक्शनल वे का क्या मतलब है कि एक छोटा सा व्यू बना दें कि मार्केट जो है वो कहाँ एक्सपायर कर सकता है पूरे वीक में, मतलब एग्जैक्टली पॉइंट नहीं बताना, लेकिन इस पॉइंट के ऊपर या इस पॉइंट के नीचे एक्सपायर कर सकता है। एक छोटा सा अगर व्यू बना देते हैं तो आपका जो रिटर्न है वो नॉन डायरेक्शनल वे से डबल भी हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग आप लोग समझेंगे कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। प्लस इसका एडवांटेज क्या है कि इस स्ट्रैटेजी में जो हम लोग ट्रेड बना रहे हैं तो हमारा अगर मार्केट का व्यू है बुलिश लेकिन मार्केट वहीं पे रह जाता है तो भी इसमें हम लोगों को प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमारा यहाँ पे डी के आएगा, ठीक है। और ब्रेक इवन पॉइंट सेवन परसेंट दूर है, तो हमारे अपोजिट मार्केट को पॉइंट सेवन परसेंट कम से कम मूव करना पड़ेगा, तभी हम लोग बोलेंगे कि हमारा व्यू जो है वो गलत हो गया, ठीक है। तो ये बहुत एडवांटेज वाली चीज़ है, क्योंकि नॉर्मली डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज में हम लोग देखते हैं कि व्यू अगर गलत होता है तो बड़े लॉसेज होते हैं, ठीक है, और व्यू गलत एक्चुअल में हुआ कब है ये हम लोगों को पता नहीं चलता, ठीक है। तो इसमें दोनों का एडवांटेज है। ये हम लोग डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी बनाए हैं लेकिन इसको हम लोग नॉन डायरेक्शनल तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें हमारा व्यू गलत होगा जब मार्केट 0.7% ब्रेक इवन को टच करेगा और उसके बाद हम लोग फिर डिसाइड करेंगे तो कि हम लोग को कौन सा एडजस्टमेंट करना है, ठीक है। क्लियर है अभी तक? तो चलिए हम लोग दो वीक देखेंगे, दोनों वीक में एक जो है वो सक्सेस वाला वीक देखेंगे और एक जो है वो लूजिंग वाला वीक देखेंगे, ठीक है। तो ये अगर हमारा लूजिंग वाला वीक होता है तो बहुत अच्छा है, एडजस्टमेंट हम लोग को अभी ही सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब ये banknifty का लेग्स है, आप लोग को nifty का जो लेग्स बनाना है, अगर nifty का लेग्स बनाना हो तो सिंपल इसका हाफ, मतलब अगर 100, 200 और 500 है तो nifty में हो जाएगा 50, 100 एंड 250, ठीक है। तो बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड नहीं है स्ट्रैटेजी, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर रहे थे, अगर सपोज कीजिए आपको और सेफ चलना है तो हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा हेज भी लेके जा सकते हैं ताकि मार्केट अगर गैप डाउन दे तो हम लोग को कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। छोटा सा हेज, ऐसा हेज जिससे हमारा, ऐसा हेज जिससे हमारा ब्लू लाइन जो है वो फ्लैट हो जाए। ब्लू लाइन क्या होता है? ब्लू लाइन जो है ये होता है, मतलब अगर मार्केट गैप डाउन हुआ तो ब्लू लाइन की वजह से हमारा प्रॉफिट या लॉस डिफाइन होगा और इसीलिए एक छोटा सा हेज हम लोग ले सकते हैं जिससे हमारा वैल्यू एट रिस्क जो था वो ज़ीरो हो गया, ठीक है। एक तो एक परसेंट का एसएल ले रहे हैं हम, ऊपर से ओवरनाइट जो रिस्क है वो ज़ीरो हो गया, तो बहुत सेफ स्ट्रैटेजी जो है वो हो गया, ठीक है। और गैप डाउन होने पे हम लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं आया। तो गैप डाउन की वजह से हमारा जो, जो लॉस, सॉरी, यहाँ पे जो हमारा हेज है वो प्रॉफिट दिया और हमारा जो पे ऑफ है वो इस तरीके का बन गया, ठीक है। तो एडजस्टमेंट जो होना था हमारा, एडजस्टमेंट होना था इस ब्रेक इवन पे, ठीक है। इस ब्रेक इवन पे हमारा एडजस्टमेंट होना था, ठीक है। तो एडजस्टमेंट क्या करना है हम लोग को, जो सेलिंग लेग है हमारा, सेलिंग लेग को एग्जिट करके, सेलिंग लेग को एग्जिट करके और न्यू सेलिंग लेग जस्ट उसके बगल में हम लोग को बना देना है, ठीक है। मतलब हमारा पहले सेलिंग लेग जो था वो यहाँ पे था, अब सेलिंग लेग यहाँ पे आ गया। मतलब हम लोग सिंपली क्या किए, इस बाइंग लेग के पास जो सेलिंग लेग था उसको शिफ्ट कर दिए यहाँ पे, तो वो पोजीशन जो है हमारा बुलिश था तो अब बेरिश हो गया। इसमें वन परसेंट एस एल हमारा मेंटेन रहेगा और हम लोग इसमें बुलिश बेरिश करेंगे, ठीक है। क्लियर है? एसएल जो है वो हम लोग को बड़ा नहीं रखना है क्योंकि जिस वीक में मार्केट वॉलेटाइल है उस वीक में हम लोग को छोटा लॉस लेके निकलना है और जिस वीक में मार्केट ट्रेंडिंग है या साइडवेज है उस वीक में हम लोग को प्रॉफिट लेके निकलना है, ठीक है। I guess आप लोग समझ गए होंगे। अगर मार्केट ट्रेंडिंग रहा तो आपको दो परसेंट दे देगा, अगर मार्केट साइडवेज रहा तो दो परसेंट दे देगा, अगर मार्केट अंदर बाहर करेगा, अंदर बाहर, तो उसमें हमको वन परसेंट का स्टॉप लॉस हिट होगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अगर ये वीक हमारा स्टॉप लॉस हिट करता है तो एक स्टॉप लॉस का हमारा क्लियर हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा।
ठीक है। बट जनरली आप देखेंगे कि अगर हमारा व्यू गलत होता है तो अपोजिट साइड में मार्केट चला जाता है, जो कि हमारे फेवर में ही चला गया, क्योंकि हम लोग अपना पोजीशन रिवर्स कर दिए। मार्केट के हिसाब से हम लोग चल रहे हैं। हम लोग मार्केट में एडजस्टमेंट जो कर रहे हैं ना, वो हम लोग मार्केट के अपोजिट जाके एडजस्टमेंट नहीं कर रहे हैं, मार्केट के साइड में जाके एडजस्टमेंट कर रहे हैं। तो 1.4% हमारा यहाँ पे इस वीक में कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट वीक में हम लोग सपोज कीजिए कि नेक्स्ट वीक में हमारा व्यू है फिर से बुलिश, एग्जाम्पल, ठीक है। तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, ट्रेड बनाएंगे सौ रुपये, दो सौ रुपये और पाँच सौ रुपये, ठीक है। यहाँ से हम लोग डबल क्वांटिटी में सेल कर देंगे और यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले एक बार हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं वर्कशॉप के बारे में। तो वर्कशॉप जो है वो सेवेंथ सितंबर से लाइव क्लासेस जो है उसका स्टार्ट होने वाला है, सेवेंथ सितंबर से, ठीक है। उसके पहले आप अभी एनरोल करते हैं तो आपको 10 से 15 वीडियोस मिलेंगे जिसमें आपको स्ट्रैटेजीज और कॉन्सेप्ट्स पहले से उसमें मिलेंगे, ठीक है। हम वीडियोस क्यों देते हैं स्ट्रैटेजीज और कॉन्सेप्ट का, क्योंकि आप उसको अच्छे से देखें, बैक टेस्टिंग करें, जो डाउट्स आए उसको नोट डाउन करें और वो डाउट्स जो है वो हम लोग लाइव क्लास में उसका डिस्कशन करें और प्रैक्टिस करें और स्ट्रैटेजीज को मास्टर करें, ठीक है। मतलब लाइव क्लास हमारा स्ट्रैटेजीज और कॉन्सेप्ट सीखने के बाद जो डिस्कशन होगा उसके लिए है और स्ट्रैटेजीज को मास्टर करने के लिए है, ठीक है। तो लाइव क्लास जो है वो सेवन सितंबर से स्टार्ट होगा, सैटरडेज को होगा क्लासेस, चार क्लासेस होगा और हर अल्टरनेट मंथ में क्लास होता है। मतलब अभी सितंबर में चल रहा है, फिर अक्टूबर में नहीं चलेगा, नवंबर में चलेगा। ऐसे एक साल तक आप लोग जो लाइव क्लासेस है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक साल में टोटल आप समझ आप समझ जाइए कि कितने क्लासेस हुए, six into twenty four, twenty four classes आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। टू टू आवर्स का क्लासेस होता है। तो पॉसिबल ही नहीं है कि आप लोगों का जो डाउट है वो आ, कोई भी रहेगा इन ट्वेंटी फोर क्लासेस में एक साल के अंदर में, और पॉसिबल ही नहीं है कि आप लोग इस इस पीरियड में आप लोग एक स्ट्रैटेजी या दो स्ट्रैटेजी कम से कम मास्टर ना कर पाएँ, ये भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ते क्या है स्ट्रैटेजीज, तो हम लोग एक वीकली स्ट्रैटेजी पढ़ते हैं। आ, उसमें हम लोग उसका एडजस्टमेंट्स जो है वो ऐसा है कि किसी मार्केट कंडीशन में हम लोग काम कर सकते हैं, ठीक है। ये आयरन फ्लाई है बेसिकली। उसके बाद दो मंथली स्ट्रैटेजीज पढ़ते हैं। वो परफेक्ट एडजस्टमेंट क्यों है, क्योंकि परफेक्ट एडजस्टमेंट हम बोलते हैं क्योंकि अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि कोई भी विक्स में उसको प्रॉब्लम ना आए, कोई भी मार्केट मूवमेंट से भी उसको प्रॉब्लम ना आए, उसी को हम लोग परफेक्ट एडजस्टमेंट बोलते हैं, ठीक है। तो उसी के बेसिस पे हमारा मंथली स्ट्रैटेजी है, दो मंथली स्ट्रैटेजी प्लस थ्री फेवरेट मेरे डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज हैं। वर्किंग पीपल के लिए वो बेस्ट है क्योंकि उसमें ट्रेड डाल के और छोड़ देना है और उसके बाद हम लोग को रिस्क रिवॉर्ड पे काम करना है। अगर हमारा रिस्क रिवॉर्ड उसमें बहुत अच्छा रहता है तो हम लोग को सिर्फ देखना है कि मार्केट का व्यू थोड़ा सा किधर है और वहाँ पे उस ट्रेड को डाल के हम लोग छोड़ देंगे और उसमें हमारा सक्सेस अगर करेगा तो हमारा वन इस टू थ्री का आराम से हम लोग को रिस्क रिवॉर्ड मिलता है, ठीक है। फिर वर्किंग पीपल का वीकली स्ट्रैटेजी विथ एल्गो और वर्किंग पीपल का मंथली स्ट्रैटेजी। फिर उसके बाद मैनुअल अगर कोई ट्रेड कर रहा है इंट्राडे तो उसके लिए भी एक स्ट्रैटेजी जो लाइफ टाइम काम करेगा। और मैनुअल अगर इंट्राडे कोई कर रहा है तो उसके लिए banknifty का भी स्ट्रैटेजी, ठीक है। प्लस एल्गो अगर कोई प्रेफर कर रहा है तो एल्गो का पोर्टफोलियो बनाना हम लोग सीखेंगे। अभी जनरली जीरो डी टी जो है वो थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहे हैं तो हम लोग वन डी टी पे भी शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो वन डी टी पे भी देखेंगे कि क्या हम लोग बना सकते हैं, सीखेंगे हम लोग। उसके बाद एक्सपायरी स्ट्रैटेजीज पढ़ेंगे और ऑल डी टीज़ का स्ट्रैटेजीज पढ़ेंगे। फिर इसमें मेजरली क्या है, इसमें मेजरली हमारा तीन से चार, इसमें मेजरली चार, तीन से चार वीकली स्ट्रैटेजीज हैं, ठीक है, और तीन मंथली स्ट्रैटेजीज हैं जो, और दो इंट्राडे स्ट्रैटेजीज है जो कोर हैं, ठीक है। और इन्हीं में से आप लोग को एक या दो, सिर्फ एक और दो मास्टर करना है, ठीक है। और टाइम पीरियड क्या है, मिनिमम आप लोग को हम बोलते हैं, जैसे देखिए लोग आगे पूछते हैं कि सर कितना टाइम लगेगा एंड ऑल, ठीक है। तो जो रियलिटी है वो हम शेयर करते हैं, ना कि हम किसी को सपना दिखाते हैं, ठीक है। हम बोलते हैं कि आप लोग उस एडजस्टमेंट्स पहले करेंगे, सॉरी बैक टेस्टिंग करेंगे, फिर डाउट्स पूछेंगे, फिर लाइव मार्केट में कम लॉट से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फिर विथ एक्सपीरियंस जैसे जैसे आप पढ़ेंगे, इसमें मिनिमम थ्री मंथ्स तो लगते ही हैं, ठीक है। तो किसी भी स्ट्रैटेजी को मास्टर करने के लिए तीन महीने लगते ही हैं और ये आप लोग एक्सेप्ट कर लीजिए। तीन महीने लगातार उसको जम के उसको प्रैक्टिस करेंगे तब, और अगर उसको मास्टर कर लेते हैं तो फिर वो लाइफ टाइम के लिए स्ट्रैटेजी जो है वो आपका हो जाता है, ठीक है, आपका बन बन के रह जाता है। और अगर वो प्रोसेस आप फॉलो नहीं करेंगे तो लाइफ टाइम जो है वो स्ट्रैटेजी जो है आप लोग चेंज करते रहेंगे, ठीक है। प्लस जो प्रोसेस है आप इनरोल करेंगे, उसके बाद इनरोल करने के बाद आपको जस्ट अभी बता दिया सब कुछ, यहाँ पे आप लोग पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद आप लोग कम्युनिटी का हिस्सा होंगे, WhatsApp कम्युनिटी और Telegram कम्युनिटी दोनों है। वहाँ पे हम लोग लाइव मार्केट में डिस्कशन, स्ट्रैटेजीज, कॉन्सेप्ट्स का डिस्कशन, ठीक है, एक दूसरे से बहुत हेल्प मिलता है, ठीक है। तो काफ़ी एक कंस्ट्रक्टिव कम्युनिटी है हमारा, ठीक है। तो उसका आप एक पार्ट होंगे। प्लस यहाँ पे आके टेस्टिमनी जो है आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो कूपन कोड है राखी और फ्रीडम, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रीडम कल तक वैलिड है, राखी राखी तक वैलिड है, ठीक है। तो अगर आप सीरियस ऑप्शन सेलिंग को लेके तो एनरोल कर लीजिएगा। तो इस वीक में हम लोग देखते हैं, अगर हमारा सपोज कीजिए, ठीक है, अभी हम लोग हेज भी ले सकते हैं, हमें हेज नहीं ले रहे हैं क्योंकि टाइम जो है वो थोड़ा सा उसमें लगेगा। तो आप लोग हेज कॉस्ट लास्ट में निकाल सकते हैं, लेकिन लाइव में जो है ना हेज लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे बैक टेस्टिंग में तो अवॉइड कर सकते हैं और लास्ट में जो रिटर्न आया उसमें से थोड़ा सा हेज का कॉस्ट हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है, लेकिन लाइव में लेना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जैसे इस वीक हमारा ट्रेंडिंग हो गया तो हम लोग को कोई एडजस्टमेंट करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो हमारा इस वीक में सपोज कीजिए दो परसेंट बन गया, ठीक है, दो परसेंट बन गया, टू पॉइंट थ्री परसेंट बन गया। लास्ट वीक हमारा वॉलेटाइल था, मतलब लास्ट वीक हमारा व्यू जो है वो गलत हुआ था, बुलिश व्यू गलत हुआ था, फिर हम लोग बेरिश पे शिफ्ट कर गए, बेरिश सही हो गया। अब हमारा एसएल कब हिट होगा, बुलिश व्यू गलत हुआ, हम लोग बेरिश बना दिए, वो भी गलत हुआ, तब हमारा एसएल जो है वो हिट होगा, ठीक है। तो इसका चांसेस जो है बहुत कम है, आप लोग को लॉजिकली ये चीज़ समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो चलिए एक और वीक देखते हैं, थर्सडे को, और स्टार्ट बुलिश ही बनाते हैं, ठीक है, 200 और 500, ठीक है, बन गया। अब हम लोग देखते हैं अगर एडजस्टमेंट हुआ। अब देखिए अगर किसी सिनेरियो में आपको एडजस्टमेंट से पहले ही अगर दो एक परसेंट का एसएल हिट हो जाता है तो आप लोग सिंपली एग्जिट कर लेंगे, ठीक है, उसमें कुछ सोचना नहीं है, क्योंकि हमें एसएल जो है वो एक परसेंट ही है, उससे ज़्यादा हमको एसएल लेना ही नहीं है, ठीक है। जैसे सपोज़ कि अगर ये एग्जांपल में हमारा, जैसे सपोज़ कि अगर आ, किसी वीक में, अच्छा एक ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं क्योंकि अगर कोई भी वीक ज़्यादा वॉलेटाइल होता है ना, उसमें हम लोग को एसएल जो है वो फास्ट आते हैं, ठीक है। तो अगर ऐसा वीक है जो वॉलेटाइल है तो हम लोग को अच्छा है कि जल्दी वीक एसएल लेके निकल जाए। अभी यहाँ पे देखिए सेम चीज़ हुआ, अभी हमारा मार्केट जो है वो ब्रेक इवन पे आया, यहाँ पे हमको एडजस्टमेंट करना था लेकिन हम लोग एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, एसएल ले लेंगे क्योंकि हमारा एसएल जो है वो हिट हो गया। अगर हम सपोज कीजिए यहाँ पे एडजस्टमेंट कर देते हैं, जो एसएल नहीं लेते हैं और हम यहाँ पे एडजस्टमेंट कर देते हैं तो क्या होता है, ठीक है, एक बार ये भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि क्यूरियोसिटी तो होगा ही, ठीक है, तो देख लेते हैं, ठीक है। ठीक है, अब देखिए वही चीज़ है, प्रॉब्लम प्रॉब्लम वाला बात देखिए, पहले वो हमारा बुलिश व्यू गलत किया, फिर बेरिश हम लोग जब बना दिए तो भी ये ब्रेक इवन के पास ही बार बार घूम के जा रहा है, ठीक है। तो इसी को वॉलेटिलिटी बोलते हैं, और वॉलेटिलिटी में हम लोग को जितना जल्दी ऐसा लेके निकल जाए उतना बेटर रहेगा, ठीक है। देखिए अभी क्या हो रहा है, वन पॉइंट थ्री का एसएल, वन पॉइंट थ्री का लॉस दे दिया, मतलब पहले ये बुलिश व्यू हमारा गलत किया, फिर बेरिश व्यू बनाने के बाद वो फिर भी ब्रेक इवन के आसपास जाके उसका लॉस बढ़ा रहा है, ठीक है। तो वॉलेटिलिटी का यही मतलब है, ठीक है। देखिए अभी लगभग ज़ीरो लॉस पे जाके फिर वापस से 1.2% लॉस, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि जो रूल्स हम लोग हम बनाते हैं वो किस बेसिस पे बनाते हैं, और लॉन्ग टर्म में जो रूल्स हैं वही आपको प्रॉफिटेबल बनाते हैं, ठीक है। देखिए वॉलेटिलिटी का यही प्रॉब्लम है, हम लोग ऐसा नहीं सोच सकते हैं कि अगर किसी वीक में एक बारी बुलिश व्यू गलत कर दिया, फिर एक बारी बेरिश व्यू भी गलत कर दिया, तो उस वीक में जो है वो आपको प्रॉफिटेबिलिटी का चांसेस है, क्योंकि वो वीक वॉलेटाइल है, सिंपली हमको ऐसा लेके निकल जाना, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे हुआ, और अगर ट्रेड बनाते ही हमारा ब्रेक इवन पे और आया और वन परसेंट एसएल दिखा दिया, वो भी वॉलेटाइल है, ठीक है। तो बेटर है एसएल निकल निकल जाओ और आपको ज़्यादा लॉस लेके निकलना पड़ेगा, ठीक है।
ये वीक तो चलो अच्छा चला गया, ठीक है, लेकिन जो है हमारा लॉस जो है वो ज़्यादा लेना पड़ा था। सपोज़ कीजिए कि अगर इस वीक में सपोज़ कीजिए आप लोग बोलेंगे कि यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो तो मेरा आ गया, ठीक है, तो प्रॉफिट्स जो है डेफिनेटली आ गया, लेकिन हमारा जो वन परसेंट एस एल है वो एस एल के सिर्फ एस एल के बेसिस पे नहीं आना, आपको एस एल बढ़ाना पड़ेगा अगर ये प्रॉफिट चाहिए तो, ठीक है। तो अगर सपोज़ कीजिए आपका अगर रिस्क एपेटाइट बड़ा है तो आप 1.5 परसेंट एस एल भी रख सकते हैं, उससे हो सकता है कि थोड़ा सा प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज हो जाए, ठीक है। लेकिन हम लोग कंजर्वेटिव चलते हैं तो हम लोग वन परसेंट का एस एल लेके चलते हैं, ठीक है, तो वन पॉइंट फाइव परसेंट भी लेके चल सकते हैं और टू परसेंट भी, ठीक है। लेकिन क्या है कि अगर हम टू परसेंट का एस एल लेके जा रहे हैं और हमारा मैक्स प्रॉफिट टू परसेंट ही है, तो फिर वो टू परसेंट का एस एल लेना आ, मेरे हिसाब से एक वैलिड एस एल नहीं है, ठीक है। वन पॉइंट फाइव मैक्स, ठीक है, और वन। तो आई गेस ये स्ट्रैटेजी आपको क्लियर हो गया होगा। और इसके जैसा स्ट्रैटेजी हम एक वीडियो में बताए थे, लेकिन ये नहीं था, ठीक है, वो दूसरा स्ट्रैटेजी था। अगर कोई कमेंट करेगा तो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, ये दूसरा स्ट्रैटेजी है, वो दूसरा स्ट्रैटेजी था, ठीक है। उसमें हम लोग डायरेक्शनल प्ले कर रहे थे, ठीक है। इसमें हम लोग डायरेक्शनल प्ले नहीं कर रहे हैं, इसमें हम लोग डायरेक्शनल को नॉन डायरेक्शनल तरीके से कर रहे हैं, ठीक है, कि अगर मार्केट साइडवेज पे गया तो भी हम लोग प्रॉफिट कर पाएँ। तो आई गेस ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लगा होगा, और ये वीडियो के स्टार्टिंग में जो आपको बताया है वो ज़रूर सुन लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आ, कोई भी अगर मैक्सिमम लोग बिगिनर ही आते हैं या थोड़े बहुत एक्सपीरियंस के, तो वो जानना आपको बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप सीरियस हैं ऑप्शन सेलिंग को लेके और आपको एक कम्युनिटी में ऐड होना है, और ऑप्शन सेलिंग में कम्युनिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वर्कशॉप में इनरोल कर सकते हैं। Thank you so much.